है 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 एलो दोस्तो मैं दर्मिन मुझीद राप सभी का स्वागत करता हूं मेरी चैनल गुज़ाती चैस जोन में दोस्तो अब तक हमने दो ओपनिंग की सीरीज करती है स्कैनलियने डीफेंश उसके बाद में मैंने आपको दी है डैनिस गेंबीट की लाइन्स आज मैं आपको दिखाने वाला हूं कैरोकान डिफेंश हाउ टू प्ले अगेंस कैरोकान डिफेंश के सामने वाइड से कैसे खेला जाए और कैसे अच्छी पोजिशन और अटे लेते हैं तो यहां पिद्व से मैं आपको बताऊंगा कि हाउट प्ले अगेंस केरो कांड डिफैंस सब्सक्राइब पूरी तयारी होनी चाहिए तो दोस्तों आग से मैं सुरू करूंगा केरो कांड डिफैंस की पूरी सीरीज तो बेक टू बेक सारे वीडियो आपको देखने के लिए चैनल को सब्स्राइब जरूर करना होगा दोस्तों ताकि मेरे हर एक वीडियो आप एक भी वीडियो मिस नहीं करें वन वाई वन सारी ओपनिंग्स आपके पास आती रहे तो चलिए सुरू करते हैं कैरोकान डिफेंस में वाइट से हम खेलते एफोर जब भी हम एफोर खेलते ब्लैक रिप्लाई दिता है सी शिक्स दोस्तों यहाँ पर कैरोकान डिफेंस में पहला मूव से शिक्स मोस्तली हमारा सेकंड मूव सी सिक्स के सामने डीफोर होना चाहिए तो यह हमारा बेजिक मूव है इसके सामने में आपको जो सिखाने वाला हो बहुत ही जबजस आटेकिंग लाइन गैंबीट साम है पयनोव बैट्वनिक अडैक् कि पयनोव बांट्वनिक आटेक तो पेनोव बांट्वनिकattk बहुत ही बढ़िया खेलने में बहुत ही मजाएगा जो सामने वाले क्यारोकान डिफेंस खेलने वाले के charter वफेंस में तो नृ नॉर्मली मूव है इसके बाद white खेलेगा d5 अब यहाँ पे आपको करना है pawn takes pawn अलग-अलग variation होते हैं इसमें यह exchange variation है क्योंकि इसमें हम पैनव बट्वनिक अटेक करने वाला है अगर हम e5 खेल देते हैं तो advanced variation में game चली जाती है knight c3 करते हैं तो winner variation में game आती है और knight d2 तो taras variation में आप खेल सकते हो लेकिन मैं आपको suggest करूंगा pawn takes pawn exchange variation अलग-आप जानते हो कि कोई भी player center pawn को queen से नहीं लेगा क्योंकि उसका भी pawn center में होना जरूरी है तो वो खेलेगा c takes d5 यह natural move है सभी after c takes d5 यहां आपको खेलना है c4 अब यहां पे normal कोई भी player अच्छा player pawn takes pawn नहीं करता है क्योंकि उससे उसका center चला जाता है और हमारा light square भी सब develop होता है तो यहां पे black reply देगा knight f6 based reply है knight f6 या तो फिर e6 भी कर सकता है knight f6 के सामने हमें center पे ही attack बढ़ाना है यहां पे आपको खेलना है knight c3 और white अगर black bishop f5 करता है यहां पे तो bishop f5 यह rare opening में आता है मतलब इतना attacking move नहीं है और यहां पे black की एक mistake भी है तो इतने moves के बाद अगर black से कोई player ऐसे mistake करता है तो आपको यहां पे note down कर देना है कि black ने fifth move में bishop f5 किया जो यहां पे panobotonic attack में mistake है बस इसमें सीखने की कोई ज्यादा बात नहीं है बस आपको पॉन और शुरुआत के जो चार move है तो complete अपने मतलब complete करने के बाद black के अलग-अलग moves कौन से moves खराब है bad move है वह मैं आपको बताता रहूंगा और उसी move से आप opening preparation अच्छी तरह से कर सकते हो तो यहां देखते बिशब F5 क्यों गलत है यहां पर आपको खिलना है QB3 direct B7 pawn के उपर attack है अब यहां black अगर अपना बिशब return लेता है तो उसके move waste होगी और आपको center pawn D pawn मिल जाएगा तो यहां पर black reply देखा B6 B6 देखने में अच्छी move है लेकिन यह एक और mistake वाली मुह है यहां आपको C takes D5 करना है अब यहां पर देखिए black के लेका E6 उसका that's where bishop develop करने के लिए यहां आपको कलना है B5 check after knight Bd7 यहां पर simple knight F3 develop परना है next moment knight E5 की threat है तो NF3 के बाद black खेलेगा E takes D5 simple castle कर लो bishop E7 rook E1 black castle six pawn versus six pawn दोनों के pawns equal है लेकिन positionally black यहां पर बहुत ही attack में और plus position में है अब यहां पर आपको इस structure से बहुत सारी games देखने को मिलेगी तो जैसे कि मैंने पहले भी बताया था कि chessbytes.com में आप अपने पसंद की बहुत सारी games search कर सकते हो तो चलिए इसमें मैं आपको एक game दिखाता हूं e4, black c6, d4, d5, e takes d5, c takes d5, then c4, knight f6, knight c3, g6, c6, d5 square के लिए fighting वाली line है यहां पर आपको खेलना है qb3, bishop g7, c2, d5, black castle, इसमें यह line के बारे में हम बाद में discuss भी करेंगे क्योंकि इसमें ज्यादा तर player black से d5 on को कुछ move के बाद में वापस लेने का try करते है यह उनकी preparation होती है तो उसे कैसे perfect reply देना है वो मैं आपको next वीडियो में बताऊंगा अब हम देखेंगे मेरी खेली हुई game जो sigoring defense में खेली थी दोस्तो आज की game मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ जहांपे sigoring defense में मैंने खेला था black से और sigoring defense के d4 against में वीडियो बनाने वाला हूँ तो इसके notification भी आपको मिल जाएंगे इसलिए चैनल को subscribe जरू करना चलिए शुरू करते है d4, d5, c4 mostly sigoring defense quins gambit के सामने ही होता है तो c4 के सामने 2nd में knight से 6 यहाँ पे knight c3 variation यह सबसे based होता है white के लिए पर इसके सामने क्या से reply दिना है यह मैं आपको बताऊंगा मेरे अगले वीडियो में जब यह मैं sigoring की series शुरू करूंगा तो सभी opening सभी variation आपको मिल जाएंगे यहाँ पे e6 खिला है knight f3, knight f6, pinning और यहाँ पे bishop e7 तुरंत after e3 short castle a3 b6 b5 अब white का idea यहाँ पे c5 करने का है तो यहाँ पे knight e4 early move मतलब तुरंट attack करना जरूरी है और bishop text, quint text, knight text, pont text और knight date उसके सामने f5 अब मुझे c5 की कोई tension नहीं है c5 a6 idea behind this move के मैं b5 भी stop कर दूंगा यह b5 को यहाँ आने से रोकता हूं रूक c1 यहाँ पे एक थ्रेट है cb6 और रूक text c6 तो इसको simple block कर देते हैं qb3, rook b8, bishop e2, king h8 एक वेटिंग मूँ है h4 यहाँ पे white ने student attack कर सुरूक किया है रूक d8 idea कि मुझे अब रूक d5 करना है और उसके बाद में e5 break करना चाहता हूं पहले knight अब white ने e5 करने से रोक लिया यहाँ पे तो c6, h6 जरूरी था क्योंकि h6 नहीं करते है तो h6 white की मुझे जो है वो हमें परेशान कर सकती है रूक h4 रूक d5 अब हमारा move होगा e5 विशब d1 फिर भी हम e5 करेंगे विशब d9 sacrifice यह मैंने सोचा था उसने यह सोचा है कि अगर हम pawn text knight करते है तो रूक text pawn मारके हमारा pawn pinning करेगा और यह center pawn पे attack करने के बाद उससे attack मिलता है लेकिन यह गलत sacrifice था premature sacrifice मैंने simple pawn text pawn किया जिससे queen पे attack आता है और बाद में pawn text knight और simple हम P साप हो गए है अब दीरे दीरे plus होने के बाद game को संभाल के खिलना होता है जब भी आप plus होते हो तो बहुती देखो double attack हो गया है और B8 वाले rook और F5 वाले bishop पे simple rook F8 जिसे discover भी हो गया queen e3 knight manoring कर रहे हम अब देखो d4 pawn पे दो attack king से 4 support करेगा knight game में आ गया है और यहां पहले pinning में से हटाना जरूरी है जहाँ पे already d4 पे तीन attack है white ने एक support बढ़ाया और उसके बाद queen g5 after pawn push simple bishop h7 यहां पर bishop से pawn मानना यह bad move होता अगर मैं bishop takes pawn लेता तो और हमने queen से लिया और इसके बाद c4 पे उसने control किया है रूक exchange में रख दिया है simplify हमारे लिए best होगा अब हमें rook queen भी simplify करना है तो simple check और game बिल्कूल easy हो जाएगी यहां पर develop your bishop first bishop को centralized कर दिया उसके बाद king लाना है simple simple game हो चुकी है इसमें कोई complication अब नहीं है आप देख सकते हो यह पूरा bishop plus है तो ज्यादा risk लेनी कि कोई जरुवत नहीं है चैक देखे एक पीश exchange कर दो और हम material advantage लेंगे यहां पर square control करते जाना है दूस्तों सामने वाले के कि इंको भी entry नहीं देनी है यह खास द्यान दखो game में जब भी आप game खेलो तो opponent के कि इंको भी entry मत दो और धिरे धिरे आपको उसके सारे पौन मिल जाएंगे यहां पर white ने resign कर दिया है तो यह बेस्ट गेम थी क्यारोकान defense के सामने सॉरी वाइट से queen's gambit के सामने सीगोरिन defense मैं सीगोरिन defense के बहुत सारे वीडियो बनाने वाला हूं तब तक के लिए पहले हम कैरोकान अगेंस पैनो बोट्वनिक एटेक के बहुत सारे वीडियो देख लेंगे तो नए वीडियो में जल्द ही मिलेंगे जाए हैंड जाए गुद्रात झाल